Let's start twelfth accountancy जो बोर्ड स्कूल एजुकेशन हरियाणा के द्वारा PRACTICE PAPER दिए गए हैं मार्च 2024 का। कोड ए इसमें आपको वही प्री बोर्ड की तरह तीस क्वेश्चन है, वही नंबरिंग है। एक एक नंबर के पंद्रह प्रश्न जो एक से दस और तेईस से सत्ताईस मिलेंगे। छः क्वेश्चन दो दो नंबर के जो ग्यारह से पंद्रह और अट्ठाईस मिलेंगे। छः प्रश्न दो दो नंबर के जो सोलह से बीस और उनतीसवां मिलेगा। दो और तीन नंबर वालों में आपको दो दो ऑप्शन मिलेंगे। फाइव मार्क्स के तीन प्रश्न, तीनों प्रश्न में आपको ऑप्शन मिलेगा, एक थ्योरी एक न्यूमेरिकल। इस वीडियो में हम वन मार्क्स के क्वेश्चन करने जा रहे हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएँ कि आप इस चैनल के न्यू व्यूअर्स हैं या आप ये चैनल पहले से फॉलो करते आ रहे हैं। तो let's start one marks question. साझेदार का फर्म से संबंध कैसा होता है? वेरी सिंपल, स्वामी का भी होता है, एजेंट का भी होता है। तो आपका आंसर हुआ स्वामी और एजेंट दोनों का। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर टू, ए और बी पार्टनर्स हैं, उनकी रेशो है चार दो एक। ए रिटायर हुआ और बाद में बी और सी की रेशो हुई तीन अनुपात एक। कैलकुलेट गेनिंग रेशो। आपको पता है गेनिंग रेशो का formula new ratio minus old ratio. तो हम पहले कैलकुलेट करेंगे। ये आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी दिखाई हुई है, बी के लिए दिखाई है आपकी, किसके लिए दिखाई है आपकी ये बी के लिए। तो बी की न्यू है तीन बटे चार माइनस बी की जो आपकी ओल्ड है, ध्यान रखना बी की ही लेनी है दो बटे सात। कैलकुलेट करके आपका आंसर आया तेरह तेरह आया, तेरह बटे अट्ठाईस तेरह आया। आपको पूरा सोल्व करने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपना बी ऑप्शन मिल चुका है। तो ये था आपका गेनिंग रेशो की कैलकुलेशन। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, नया साझेदार जब गुडविल की राशि कैश में लाता है तो इसे किस खाते में क्रेडिट किया जाएगा? देखिए जो गुडविल है वो हमेशा सेक्रीफाइस रेशो में यूज होती है, ठीक है, वो हमेशा किसमें यूज होती है? सेक्रीफाइस रेशो में यूज होती है। तो इसका आपका सही आंसर भी क्या होगा? Sacrificing partners capital account. Next question number four है कि साझेदारी का निर्माण डैश के द्वारा होता है। वेरी सिंपल आंसर, ठहराव समझौता या एग्रीमेंट के द्वारा होता है। साझेदारी का समापन किस दशा में माना जाता है? देखो एडमिशन के वक्त, पुनर्गठन होता है, रिटायरमेंट के वक्त पुनर्गठन होता है, लॉस के वक्त कंपनी चलती रहती है, प्रॉफिट लॉस आपका नॉर्मल बात है। तो इसका सही आंसर हुआ on the expiry of the period, means partnership की अवधि समाप्त होने के बाद ये आपका साझेदारी का समापन हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, ए साझेदार ने लोन को रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं किया जाता, ट्रू। लोन फ्रॉम ट्रांसफर बाह्य दायित्व नहीं है, इसे साझेदार की कैपिटल के भुगतान से पहले भुगतान किया जाता है, ट्रू। दोनों चीज़ें लोन फ्रॉम पार्टनर से रिलेटेड है, तो इसका मतलब दोनों में एक लिंक है, तो ये क्या आपका सही आंसर क्या होगा, ए और आर ट्रू और आर ए की सही व्याख्या है, क्योंकि दोनों में एक लिंक है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन बी आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, on the death of partner due राशि किसके खाते में क्रेडिट की जाती है, उसके उत्तराधिकारी के खाते में। ठीक है, नेक्स्ट है एट्थ क्वेश्चन, वही ए कंपनी का निरंतर अस्तित्व होता है, ट्रू। आर अंशधारी के दिवालिया होने पर मृत्यु से कंपनी के अस्तित्व पर प्रभाव नहीं पड़ता, ट्रू। दोनों ट्रू है क्योंकि members may come members may go but company always goes on. दोनों बातें अस्तित्व से रिलेटेड है तो दोनों में लिंक भी है, तो सही आंसर क्या हुआ, ए और आर ट्रू और उसकी सही व्याख्या है ऑप्शन बी। कौन सी कैपिटल बैलेंस शीट में नहीं दिखाई जाती, answer is reserve capital. Interest paid on debenture का आपका कैसा एक्सपेंडिचर है, रिवेन्यू आएगा, क्योंकि इंटरेस्ट जो है वो डिबेंचर्स का साल में दो बार देना पड़ता है, बार बार होने वाला खर्च है, जो बार बार होने वाला खर्च है तो रिवेन्यू आएगा एक्सपेंडिचर। वित्तीय विवरण की कोई एक सीमा दीजिए। वित्तीय विवरण मुख्यतः संपत्तियों को उसके ऐतिहासिक मूल्य पर दिखाता है और उसके हुए मूल्य परिवर्तन को प्रकट नहीं करता। ठीक है, ऐतिहासिक मूल्य पे दिखाता है, संपत्ति का मूल्य कम हुआ ज़्यादा हुआ उसको वो प्रकट नहीं करता, तो ये इसकी एक सीमा है। ट्वेंटी फोर्थ बैलेंस शीट संस्था की वित्तीय स्थिति के विषय में सूचना प्रदान देता है। देखो आपको पता है जो आप बैलेंस शीट जब बनाते हो तो आप उसके नीचे एज एट लिखते हैं, क्या लिखते हैं, एज एट, तो यहीं से आपको पता लग गया आंसर है at a point of at a point of time. Twenty fifth sale of non current investment किस एक्टिविटी में आता है, तो ये आपके कैश फ्लो स्टेटमेंट से है। तो जो भी परचेज सेल है इन्वेस्टमेंट की वो cash flow from investing activity के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो अनुपात एक एक आदर्श अनुपात है करंट रेशो का, ट्रू। एक अनुपात एक क्विक रेशो का आदर्श अनुपात है, ट्रू। दोनों ट्रू है, लेकिन देखो एक करंट रेशो की बात हो रही है, क्विक रेशो की बात हो रही है, तो दोनों में लिंक नहीं है, एक की बात नहीं हो रही, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन ए। ए और आर ट्रू है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है।
नेक्स्ट है return on investment twenty seven last question. Net return on investment का फॉर्मूला है net profit before interest and tax into hundred. ये आपका नीचे फिलिंग द ब्लैंक्स था, ये आपने फिल करना है। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के फॉर्मूले को कंप्लीट करते हुए आपने आंसर क्या लिखना है, कैपिटल एम्प्लॉयड। तो ये थे आपके वन वन मार्क्स के क्वेश्चन। आप कमेंट में ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल आपको लगी या नहीं लगी। साथ में आप ये भी बताएं कि आप इस चैनल के न्यू व्यूअर्स हैं या ओल्ड व्यूअर्स हैं, और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ट्वेल्थ क्लास के जो स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं उनके फाइनल एग्जाम के लिए उनको all the best. Thank you.